तो देखिए तस्वीरें आपको दिखा रहे थे, वही सेंटर जहां पर धमाके एक के बाद एक अटैक किए और उम्मीद यही है शायद खान यूनिस का कसाई भी मारा गया है। सबसे पहले इस्माइल हानिया को जान की जान चली जाती है, उस पर अटैक किया जाता है और उसके बाद सिनवार की हत्या की जाती है। हालांकि अभी ये पुष्टि नहीं हुई है, लेकिन अगर ये सचमुच में किया गया है और पूरा हो गया है तो एक बड़ी सफलता इजराइल के हाथ लग गई है। रिपोर्ट देखिए।
हमास के पूरी तरह खात्मे की कसम खाने के एक साल के अंदर ही इजराइल ने दुश्मन की कमर तोड़ दी है। सैकड़ों हमास कमांडरों को मौत की नींद सुला दिया है। हमास चीफ इस्माइल हानिये को भी ईरानी जमीन पर मार डाला। और अब जो खबर सामने आ रही है वो ये कि इजराइल ने हमास के नए चीफ yahya sinwar को भी निपटा दिया है। और इस खबर के बाद दुनिया भर के लोगों के दिमाग की दीवार पर सिर्फ एक सवाल दौड़ रहा है, क्या खान यूनिस का कसाई मारा गया? क्या इजराइल का असली दुश्मन खत्म हो गया? क्या इजराइल ने yahya sinwar को ढेर कर दिया है? क्योंकि गाजा में ताजा हवाई हमलों के बीच इजराइल ने एक बड़ा दावा किया है। इजराइल का कहना है कि हाल ही में हुए एक हमले में हमास का सीनियर लीडर yahya sinwar शायद मारा गया है। और उधर इजरायली मीडिया के मुताबिक प्रधानमंत्री नेतन्याहू ने मोसाद समेत सभी खुफिया विभागों को काम पर लगा दिया है कि वो हमास के नए चीफ yahya sinwar की मौत को कंफर्म करें। वहीं दूसरी तरफ इजरायली सेना के मुताबिक उसने हमास के कमांड सेंटर को टारगेट किया था, लेकिन फिलिस्तीनी स्वास्थ्य अधिकारियों ने कहा कि हमले में मारे गए बाईस लोगों में महिलाएं और बच्चे ही शामिल थे। इजरायली मीडिया के मुताबिक इजराइल सरकार इस संभावना की जांच कर रही है कि हमास चीफ सिनवार मारा गया है या नहीं। जी हां, इजरायली खुफिया एजेंसियों के पास अभी yahya sinwar की मौत की कोई पुष्टि नहीं है, लेकिन कुछ इजरायली मीडिया सिनवार के अचानक लापता होने की घटना को उसके मारे जाने से जोड़ रही है। लेकिन ग्यारह महीने पहले हुए इजराइल में आतंकी हमले के बाद से I D F को चकमा देकर बच निकले सिनवार का चुप रहने का इतिहास रहा है, क्योंकि यह पहली बार नहीं है। पहले भी हवाई हमलों के काफी बाद तक yahya sinwar अंडरग्राउंड रहा और इजराइल को लगा कि हमास का नया चीफ yahya sinwar मारा गया, लेकिन तब भी yahya sinwar जिंदा ही था। Bureau report, Republic Bharat.
तो yahya sinwar की मौत हुई है या नहीं, ये बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है। लेकिन yahya sinwar दोस्तों है कौन, ये भी आपको बता देते हैं। सबसे पहले आपको बताएं कि इजराइल में सात अक्टूबर को हमले का मास्टरमाइंड भी yahya sinwar ही है। याह्या ने ही हमला करवाया था और आर्मी विंग का चीफ भी उसे कहा जाता है। हमास के इस हमले में पंद्रह सौ लोगों की जान चली गई थी। वो पहला अटैक जिसके बाद तबाही मची थी। इसके बाद हमास के शुरुआती सदस्यों में से एक yahya sinwar ही है। इतना ही नहीं, आपको बता दें कि जब याह्या अटैक करने पर आता है तो फिर वो छोड़ता नहीं है, वो जान लेकर ही हार मानता है। फिलिस्तीनी संगठन हमास साल उन्नीस सौ सतासी में बना था और तब से ही आपको जानकारी दे दें, आतंकी संगठन हमास की सुरक्षा शाखा का ये कमांडर है और तब से ही जुड़ा हुआ है। हमास से इजरायली जासूसों को बाहर निकालने का काम किया करता है, अंदर की इंफॉर्मेशन लाने का काम करता है। जितनी भी जितने भी लोग इससे जुड़े हुए हैं, क्या काम हो रहा है, क्या कुछ सप्लाई हथियारों की कहां से होनी है, हर एक इंफॉर्मेशन डिटेल वो लेकर आता है। और सिनवार ने अपने बारह संदिग्ध सहयोगियों की हत्या तक कर दी थी, ये भी आरोप उस पर लगता है। इसलिए सिनवार को खान यूनिस का कसाई कहा जाता है, क्योंकि वो जब मारता है तो फिर जान लेकर ही हार मानता है। अब आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं, ये वो तस्वीरें हैं जब अटैक हुआ, एक के बाद एक मिसाइलें दागी गई, रॉकेट दागे गए और होड़ सी मच गई है मिसाइल दागने की। जी हां, ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, हमास कमांड सेंटर पर अटैक। अब ये तस्वीर पेजर अटैक की आप देख रहे हैं। इजराइल पर हिजबुल्लाह का सबसे बड़ा हमला। कहा जा रहा है कि हिजबुल्लाह भी अब एक्शन मोड में है और बदला लेने के मूड में आ गया है, क्योंकि इजराइल ने जिस तरीके से पेजर अटैक करवाया था, हिजबुल्लाह के चीफ ने कह दिया है कि युद्ध की यलगार है, ये युद्ध की घोषणा इजराइल ने कर दी है और इस वजह से हिजबुल्लाह आग बबूला है और हिजबुल्लाह की तरफ से भी अब अटैक कराए जा रहे हैं। सबसे पहले इजराइल की तरफ से पेजर अटैक हाल ही में हुआ, रेडियो धमाके, पेजर धमाके, कई लोगों की मौत, कई लोग जख्मी हो जाते हैं और हिजबुल्लाह चीफ का कहना है कि ये युद्ध की घोषणा ही तो है और इसके बाद हम भी चुप बैठने वाले नहीं हैं। और हाल ही में अभी अटैक की खबर, अटैक मिसाइलें दागी गई हैं जिसकी तस्वीरें आप टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं।
और चलिए अब आपको तस्वीरें दिखाते हैं हिजबुल्लाह की उस मिसाइल की जिससे हमला किया गया है। कौन सी वो मिसाइल है, अत्याधुनिक मिसाइल जिसके बारे में चर्चा हो रही है, जिससे अटैक किया गया है। एम सिक्स हंड्रेड रेंज इसकी तीन सौ किलोमीटर की है। ये वही तस्वीर है, ये वही मिसाइल है जिससे हाल ही में ताजा अटैक हुआ है, हमला किया गया है। इसके अलावा स्कड की अगर बात करें तो सात सौ किलोमीटर रेंज इसकी मानी जाती है और इससे भी अटैक किया गया है। ये वो तस्वीरें आप देख रहे हैं उन मिसाइलों की जिनसे हाल ही में हमला किया गया है, ये आपको जानकारी दे रहे हैं। अब और तस्वीरें आपको दिखाते हैं। ये तस्वीरें हैं खार्किव की। आगे बढ़ते हुए बात रशिया की करेंगे, यूक्रेन की करेंगे। दोनों के बीच दो साल से लगातार जंग चल रही है और इस जंग की बात करें तो हाल ही में ताजा हमला भी हुआ है जिसकी तस्वीरें आप देख रहे हैं। खार्किव शहर की ताजा तस्वीर, ये वही शहर है, दूसरा बड़ा शहर जिस पर सबसे ज्यादा हमला हुआ है। तो तस्वीरें आपको दिखा रही हैं। दो साल से लगातार जंग जारी है और हमले लगातार देखने को मिल रहे हैं। तो तस्वीरें आप देख रहे हैं, गुस्से में है पुतिन और एक के बाद एक हमले किए जा रहे हैं लगातार। अगर बात करें यूक्रेन की राजधानी कीव की और खार्किव की, तो यहाँ पर सबसे ज्यादा हमले देखने को मिले हैं। ये ताजा हमला हुआ है जिसकी तस्वीरें आप देख रहे हैं। तबाही का मंजर भी देखने को मिला है। ये जो बिल्डिंग है, इमारत है, वो गिर जाती है, उसके बाद लोग यहाँ पर इकट्ठे हो जाते हैं। कई लोगों की मौत हुई है और कई लोग जख्मी बताए जा रहे हैं। इससे जुड़ी एक रिपोर्ट भी आपको दिखाते हैं, क्या ताजा अपडेट बताया जा रहा है, देखिए। तो देखिए, आपको तस्वीरें तो दिखाई रहे थे, लेकिन दोनों के बीच लगातार जंग चल रही है। दोनों ही तरफ से हमले हो रहे हैं और ना रशिया की तरफ से जंग थम रही है और ना ही यूक्रेन की तरफ से, बल्कि लगातार हमले हो रहे हैं। ताजा हमला खार्किव पर हुआ है, देखिए।
रूस और यूक्रेन के बीच छिड़ी जंग को दो साल से ज्यादा का वक्त बीत चुका है। बावजूद इसके ये युद्ध बदस्तूर जारी है। इस बीच एक बार फिर से रूसी सेना ने यूक्रेन के खार्किव में रिहायशी इलाकों को अपना निशाना बनाया है। रूसी सेना के इस हमले में करीब इक्कीस से ज्यादा लोग गंभीर रूप से जख्मी हैं। रूस की तरफ से इस हफ्ते रात के वक्त किया गया खार्किव पर यह दूसरा और बड़ा जबरदस्त हमला है।
दरअसल खार्किव के गवर्नर ओलेह सिनीहुबूब के मुताबिक रूस ने इक्कीस सितंबर की रात यूक्रेन के उत्तर पूर्व में शेवचेनकिविस्की में बमबारी की, जो यूक्रेन का दूसरा सबसे बड़ा शहर है। खार्किव के गवर्नर के मुताबिक हमले में रिहायशी इलाकों को काफी नुकसान पहुंचा, जिनमें सोलह और नौ मंजिला इमारतें शामिल हैं। साथ ही सात दूसरी इमारतें खंडर बन गई। यूक्रेनी सेना के अधिकारियों के मुताबिक खार्किव पर दोनों हमलों में के ए बी के हवाई ग्लाइड बमों का इस्तेमाल किया गया, जो एक सोवियत हथियार है। इससे पहले कई महीनों तक ईस्ट यूक्रेन में इन हथियारों का इस्तेमाल किया जा चुका है। वहीं यूक्रेन की एयरफोर्स के मुताबिक रूस ने रविवार रात को यूक्रेन पर अस्सी ड्रोन और दो मिसाइलें दागी, जिसमें यूक्रेन ने इकहत्तर ड्रोन को मार गिराया, साथ ही छह दूसरे ड्रोन भी तबाह कर दिए गए। फरवरी दो हज़ार बाईस से रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध शुरू हुआ था और तब से ही खार्किव निशाना बनता रहा है। रूसी सेना के इन हमलों में हजारों लोगों की मौत हो चुकी है। रूस के हमलों ने यूक्रेन में तबाही मचा रखी है और अब भी युद्ध रुकने का नाम नहीं ले रहा। Bureau report, Republic Bharat.